Hello friends, welcome to abhimanu IAS। और आज मैं आपके पास आया हूँ HCS mains result के बारे में बात करने के लिए। आज एचसीएस के अगर साइट पे जाओ आप तो एक रिजल्ट पोस्ट किया गया है उनके साइट पे, और वहाँ पे दिखाया गया है कि एचसीएस का जो 2023 में जो एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम का डेट कौन सा था, एग्ज़ाम का डेट था आपका ट्वेल्थ अगस्त एंड थर्टीन अगस्त को जो एग्ज़ाम हुआ था उसके मेंस का जो मेंस का एग्ज़ाम हुआ था वो, और उसका रिजल्ट आज डिक्लेयर किया गया है। लेकिन उसमें बहुत सारी कन्फ्यूजन है, उसी कन्फ्यूजन के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। चलिए सबसे पहले मैं दिखाता हूं आपको। ये देखिए, ये रिजल्ट जो है वो पोस्ट किया गया है आपके एचसीएस के साइट में। देखिए यहाँ पे आपको एचसीएस का साइट है, ये हरियाणा सिविल सर्विसेज, ठीक है। और यहाँ पे आप अगर जब रिजल्ट पे जाते हो, ठीक है, यहाँ पे ये देखिए, ये जो रिजल्ट है ये आपका देखिए रिजल्ट है HCS and other allied service exams 2023 mains exam के लिए, ठीक है। ये आपका रिजल्ट आ जाता है। और ये रिजल्ट देखिए, एक बात मैं बताता हूँ, ये रिजल्ट में कंफ्यूजन क्या है। कंफ्यूजन सबसे बड़ी बात है, अगर हम लोग बात करें नोटिफिकेशन की, इसकी नोटिफिकेशन की बात करें, जब नोटिफिकेशन आया था 2023 में, 2022 का नोटिफिकेशन 2023 में आई थी, और इसमें जो वैकेंसी थी, नंबर ऑफ वैकेंसी थी वो कितनी थी, वो थी 100, ठीक है। यहाँ पे 100 थी वैकेंसी, और यहाँ पे अलग-अलग पोस्ट के लिए आपके दिया गया था, जैसे S C S executive branch, D S P, E T O, ठीक है। तो बहुत सारे अलग-अलग पोस्ट के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी, 100 थी। और जो रिजल्ट मेंस के लिए निकाला गया है वो उन्होंने क्या बोला है कि क्या ये रिजल्ट जो है ये पूरे का रिजल्ट है, इसने कोई मेंशन नहीं किया कि ये पर्टिकुलर पोस्ट का है, ठीक है। इन्होंने बोला कि ये आपके S C S executive branch and other allied service mains examination 2023, और उन्होंने मेंशन भी कर दिया है कि ट्वेल्थ अगस्त और थर्टीन अगस्त को जो मेंस का एग्जाम हुआ था उसका ये रिजल्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ यहाँ पे देखिए आप देख सकते हो कि नंबर ऑफ पोस्ट कितनी थी वहाँ पे, नंबर ऑफ पोस्ट थी 100, और इन्होंने इंटरव्यू के लिए कितना बुलाया गया है, इंटरव्यू के लिए रोल नंबर जो दिया गया है वो है 51 रोल नंबर। मतलब ये सबसे बड़ी कंफ्यूजन है कि 100 नंबर ऑफ पोस्ट के लिए आपका जो रिजल्ट है वो 50 बच्चे के लिए ही बुलाया गया है। ज़्यादातर क्या होता है कि यहाँ पे क्या होता है कि थ्री टाइम्स जितने भी वैकेंसी होती हैं उसके थ्री टाइम्स आपके कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है इंटरव्यू के लिए। लेकिन यहाँ पे उल्टा हुआ है, यहाँ पे आधा यानी 50% और जितने वैकेंसी थी उससे 50% घटा दिया है और उतना बच्चे को ही बुलाया गया है। एस सबसे बड़ी बात, अगर हम लोग एचसीएस की यानी हरियाणा सिविल सर्विसेज की अगर हिस्ट्री देखें तो अक्सर ऐसी गलतियाँ होती रहती हैं, ठीक है, और वो फिर रिपोस्ट करते हैं रिजल्ट को। तो I hope यहाँ पे भी ऐसी गलतियाँ हुई हैं और वो बताएंगे, क्लियर करेंगे कि असल में ये क्या मुद्दा है और किस टाइप से ये रिजल्ट निकाला है उन्होंने, और क्या अभी और रिजल्ट पेंडिंग है ये भी नहीं बताया है। लेकिन वो ज़रूर क्लियर करेंगे इस, इस चीज़ों को कि इतने बच्चे के लिए रिजल्ट है या 51 बच्चे के लिए क्यों निकाला गया है, 51 बच्चे के लिए ही क्यों बुलाया गया है, ये सारी चीज़ें वो क्लियर करेंगे। ये आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, अभी ये रिजल्ट आया है, ये आधा अधूरा रिजल्ट है और कुछ समझ में मुझे भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये ज़रूर पूरा करेंगे कि HCS ने हमेशा अक्सर ऐसी गलतियां करते रहते हैं और फिर वो बाद में क्या करते हैं, फिर से अलग से रिजल्ट निकालते हैं या फिर अलग जो रिजल्ट है उसको रिवाइज करते हैं, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें मेरे ख्याल से होंगी, ये फिर से रिजल्ट निकालेंगे। जिनका सिलेक्शन हो गया है तो उनको कॉन्ग्रेचुलेसन, और अगर जिनका अभी नहीं हुआ है तो अभी आप वेट कीजिए, ये रिजल्ट ज़रूर होगा मेरे ख्याल से, तो होना चाहिए, क्योंकि या, या फिर वो क्लियर करेंगे कि पेंडिंग में है या किस पर्टिकुलर किसी पोस्ट के लिए निकाला है, तो ये सारी चीज़ें वो डिक्लेयर ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो बस आप लोग अपना abhimanu IAS से हमारे साथ जुड़े रहिए। और मैं आपको बता दूं कि abhimanu IAS जो हैं वो HCS, PCS, HAS और अदर जितने भी हमारे स्टेट सर्विसेज हैं उसके preparation हम लोग करवाते हैं, और IAS की भी preparation कराते हैं, यूपीएससी सिविल सर्विसेज की, ठीक है। तो इस ये जो preparation हम लोग करवा रहे हैं पिछले 1999 से, यानी लगभग 22-23 साल हो चुके हैं, हमारा एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है। और अभी तक हमने 2200 से ज़्यादा सिलेक्शंस दिए हैं, ठीक है। तो abhimanu IAS से जुड़िए और अपने जो सिलेक्शन है, जो आप जो भी आप डीएसपी बनना चाहते हो, एग्जीक्यूटिव बनना चाहते हो, तहसीलदार बनना चाहते हो या फिर IAS बनना चाहते हो, अपने ड्रीम को पूरा कीजिए, ठीक है। तो ऐसे जो हमारे कोर्सेज हैं उसके बारे में जानने के लिए आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हो। किस नंबर पे? Seven eight three triple seven three six five one पे, ठीक है। इस नंबर पे मुझे कॉल कीजिए आप, और कोई भी कोर्सेज के बारे में जानकारी आप ले सकते हो, ठीक है। और अपने रिजल्ट के बारे में भी जानकारी ले सकते हो अगर कोई डाउट है तो, ठीक है। तो all the best for your preparation, all all the best for your interview exams, and बस बने रहिए, जो भी अपडेट रहेगा हम लोग जल्द से जल्द लेकर आएंगे आपके पास। तो बस abhimanu IAS के साथ बने रहिए। Thank you.